हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Alto K10 VXI Plus model की। ये टॉप सेलिंग मॉडल है और इसमें क्या-क्या Features मिलेंगे, क्या Price है, क्या इंजन प्रोफाइल है, सभी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ इसकी पैंतीस सौ तीस एम एम मिलती है, विड्थ चौदह सौ नब्बे एम एम की मिलेगी और हाइट पंद्रह सौ बीस एम एम की मिलती है। पाँच लोगों के बैठने की सीट है, पांच डोर हैं और इसमें व्हील बेस आपको तेईस सौ अस्सी एम एम के देखने के लिए मिलेंगे। काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है, चारों तरफ से देखते हैं तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल दिखती है, आगे पीछे साइड से, अंदर से interior भी काफ़ी बेटर है। अब बात करते हैं फ्रंट लुक पे क्या-क्या चीज़ मिलती है। तो यहाँ पर सबसे पहले मारुति सुजुकी का लोगो मिलेगा और इंडिकेटर लाइट प्रोफाइल में हेलोजन हेडलैम्प एडजस्टेबल मिल जाते हैं और यहाँ पर Alto K10 लिखा हुआ है। नीचे की प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। एक सौ साठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा। टायर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर एलोय व्हील नहीं मिलते, तेरह इंच के व्हील मिलते हैं, सिंपल वाले व्हील कवर मिलते हैं और फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिलेंगे। ऊपर की साइड में इंडिकेटर मिल जाते हैं और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दो वाइपर इस कार के अंदर देखने को मिलेंगे। रियर व्यू मिरर पर इंडिकेटर नहीं मिलता, डिफरेंट कलर में आपको रियर व्यू मिरर मिलेगा। ऊपर की साइड में पावर एंटीना मिल जाएगा। कीलेस एंट्री के साथ में गेट को ओपन करते हैं और सिंगल टोन में गेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो गेट की प्रोफाइल कुछ ऐसी है। यहाँ से अनलॉक लॉक कर सकते हैं गेट को और कुछ यहाँ से स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और इसके अंदर आपको रियर व्यू मिरर को सेट करने के लिए मैनुअली ऑप्शन मिलेगा, इसमें पावर का कोई ऑप्शन नहीं मिलता, तो ये मैनुअल तरीके से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर सीट प्रोफाइल को देख सकते हैं तो आगे पीछे सीट को कर सकते हैं, एडजस्टेबल सीट है। यहाँ पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे की साइड में आपको बूट स्पेस ओपन करने के लिए और फ्यूल टैंक ओपन करने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ से बॉनेट को ओपन कर सकते हैं और तीन पैंडल इसमें मैनुअल के मिल जाएंगे। ये आप देख सकते हैं तीन पैंडल हैं और यहाँ से लाइटों को आप सेट कर सकते हैं। और आगे से देखेंगे कि इंजन प्रोफाइल में हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो यहाँ से बॉनेट को कर लेते हैं ओपन। ओपन करने के बाद इंजन की प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। इसके अंदर के टेन सी वाला नौ सौ अट्ठानवे सी सी वाला इंजन आपको मिलता है, जो पैंसठ पॉइंट इकहत्तर B H P power generate करता है पचपन सौ आर पी एम पर और maximum torque eighty nine N M power generate करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा मैनुअल ट्रांसमिशन में। और ये कुछ Features यहाँ पर आप देख रहे हैं, जैसे कि पानी डालना, ऑयल डालना, ये सब यहाँ पर लिखा हुआ है, कहाँ पर क्या चीज़ डलती है और बाकी अपनी समझ से ये बाहर है। और इसको कर देते हैं बंद और बंद करने के बाद अंदर ही चलते हैं और अंदर देखेंगे कि क्या-क्या और मिलता है यहाँ पर प्रोफाइल में। तो इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ये कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा यहाँ से, और पूरा एक्सपोर्ट काफ़ी अच्छा है। यहाँ से देखते हैं तो एसी वेंट मिल जाते हैं। अंदर बैठ के देखेंगे कि क्या-क्या Features मिलेंगे। यहाँ से की का Features है, यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं, इंडिकेटर जला सकते हैं आप।
और इधर से आप वाइपर चला सकते हैं। तो ये प्रोफाइल कुछ ऐसी है। और यहाँ पर जो है ये देखेंगे तो यहाँ पर सिंपली आपको स्टीयरिंग मिलेगा, पावर स्टीयरिंग है और यहाँ पर एडजस्टेबल स्टीयरिंग नहीं है। स्टीयरिंग डुअल टोन में मिलेगा, मारुति सुजुकी का लोगो, एयर बैग मिल जाता है। यहाँ पर म्यूजिक का सिस्टम कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, वॉइस कंट्रोल का ऑप्शन मिलेगा, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। ग्लव कंपार्टमेंट के अंदर आपको डिजिटल क्लॉक और डिजिटल ऑटोमीटर जैसे फंक्शन देखने के लिए मिलेंगे और गेट शिफ्ट इंडिकेटर भी यहीं पर आपको देखने को मिलेगा। और जैसे कि आप चारों इंडिकेटर जलाते हैं तो वो फंक्शन भी देखने को इंडिकेशन मिल जाता है यहाँ पर। तो यहाँ पर स्टीयरिंग की प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है। दो एसी वेंट बीच में आपको मिलेंगे, ये देख रहे हैं तो यहाँ पर सेवन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिलता है, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले वाला, तो ये काफ़ी अच्छा है। और इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। यहाँ से पावर विंडो का ऑप्शन फ्रंट का है और बीच में प्रेस करते हैं तो चारों इंडिकेटर एक साथ जल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से। एसी और हीटर का पूरा सिस्टम यहाँ पर मिलेगा और यहीं पर 12 वोल्ट का आउटलेट और यूएसबी ऑक्सिलरी इनपुट का ऑप्शन मिल जाता है और कप होल्डर मिल जाते हैं यहीं पर। और ये देखेंगे तो कुछ इस टाइप से क्लिच, ब्रेक और रेस का ऑप्शन वहाँ पर मिल जाएगा, जैसे मैंने आपको दिखाया। यहाँ से गियर का लीवर मिल जाता है और गियर लीवर भी काफ़ी स्मूथ चलता है। यहाँ पर हैंड ब्रेक मिल जाएगा, सीट बेल्ट को यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं आप। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ ऐसी है। ऊपर की साइड में मिरर मिल जाता है, लाइट को जला सकते हैं, सन वाइजर मिल जाते हैं, लेकिन इन पर वैनिटी मिरर नहीं मिलते, दोनों तरफ कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। हैंडल मिल जाते हैं पकड़कर बैठने के लिए। तो ये सारी प्रोफाइल अंदर में फ्रंट में आपको देखने को मिलेगी। अब हम देखेंगे दूसरे डोर पर, जो रियर डोर है, यहाँ पर हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पर लॉक अनलॉक करने का पूरा सिस्टम यहाँ पर मिल जाएगा और मैनुअल तरीके से आप जो है विंडो को अप डाउन कर सकते हैं। और इसमें आपको स्पीकर मिल जाता है, बोतल होल्डर यहाँ पर नहीं मिलता। और यहाँ पर पीछे वाली रो है, तो यहाँ पर सीटों पर बैठ के देखते हैं तो कितना स्पेस मिलता है वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप ये देख सकते हैं मैं बीच में बैठा हूँ तो स्पेस काफ़ी ठीक है और जो अगली वाली सीटें हैं और थोड़ा आगे होंगी तो स्पेस और बढ़ जाएगा। यहाँ पर हैंडल मिल जाते हैं दोनों तरफ में, आप पकड़ कर बैठ सकते हैं। सीट बेल्ट का ऑप्शन मिल जाता है सभी सीटों पर, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और सीटों को यहाँ से फोल्ड भी आप कर सकते हैं, जो बैक सीटें हैं इनको फोल्ड कर सकते हैं। पीछे का डैशबोर्ड कुछ ब्लैक कलर में देखने को मिलेगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं तो पीछे की साइड में लाइट भी नहीं मिलती। बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर की, तो इस कार के अंदर एबीएस सिस्टम मिलता है, centre lock, power door lock, child safety door lock, दो एयरबैग और इसमें seat belt warning, door ajar warning, adjustable seat है इसकी कार की, crush sensor, engine check warning, speed alert का ऑप्शन मिल जाता है। केबिन कुछ इस टाइप से आपको पूरा देखने को मिलेगा, काफ़ी प्रीमियम लुक में यहाँ पर पूरा केबिन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर सीटें भी काफ़ी सॉफ्ट हैं, ऐसा नहीं है जैसे कि ये छोटी कार है इसकी सीटें बिल्कुल बेकार हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पीछे के टायर में ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे, डिस्क ब्रेक नहीं मिलते। लाइट प्रोफाइल बैक में कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी, इंडिकेटर मिल जाता है यहाँ पर।
और पूरी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से देखने को मिलती है। सुजुकी का लोगो है, Alto K10 लिखा हुआ है। और यहाँ पर देखेंगे तो एक लाइट मिल जाती है। यहाँ पर आपको डिफॉगर का ऑप्शन नहीं मिलता और वाइपर का ऑप्शन नहीं मिलता पीछे की साइड में। और यहाँ पर पार्किंग सेंसर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो पार्किंग सेंसर का तो काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको मिल जाता है तो काफ़ी अच्छा है। नीचे से प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगी। अब बूट स्पेस को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद इस कार के अंदर 214 लीटर का बूट स्पेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से दूर से देखते हैं तो कुछ प्रोफाइल ऐसी दिखाई देती है जैसे कि आप कहीं पर खड़े हैं और इसको ओपन करते हैं तो ये प्रोफाइल देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखेंगे तो कुछ टूल्स भी देखने को मिलेंगे और जो कि आपको साथ में मिलेंगे। यहाँ पर स्टपनी का टायर मिल जाएगा और स्टपनी के टायर को लगाने के लिए टूल्स मिल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से थी जैसा कि मैंने आपको बता दिया। अब हम दूसरी साइड में देखेंगे और हमें क्या-क्या Features मिलते हैं। तो इधर की साइड में लाइट की प्रोफाइल कुछ ऐसी है और यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पर आपको 27 लीटर का पेट्रोल टैंक मिल जाएगा। माइलेज देती है चौबीस पॉइंट उनतालीस किलोमीटर पर लीटर का, तो माइलेज ठीक देती है। और 27 लीटर का फ्यूल टैंक इसके अंदर मिलता है। और यहाँ पर काफ़ी अच्छी, यहाँ पर आप देखेंगे तो साइड से प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है। ये नहीं बता सकता कोई कि ये Alto है, क्योंकि पहली वाली Alto और इस वाली Alto में बहुत अंतर है। यहाँ से पूरा गेट जो बैक बैक वाला गेट है, दोनों गेट बिल्कुल सेम है, इनमें कोई भी अंतर नहीं है। और यहाँ पर फ्रंट गेट में भी कोई अंतर देखने को नहीं मिलेगा। कुछ स्पेस है, बोतल होल्डर, स्पीकर, लॉक अनलॉक करने का, मैनुअल तरीके से रियर व्यू मिरर को सेट करने का ऑप्शन यहाँ पर आपको एसी वेंट मिल जाता है, एयर बैग मिल जाएगा और ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। सीट प्रोफाइल की बात करें तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट फ्रंट में नहीं मिलते, बैक में भी नहीं मिलते। और ये कुछ इस टाइप से पूरा केबिन आपको देखने को मिलेगा। और इस कार के interior और exterior काफ़ी अच्छे हैं। बात करते हैं इस कार के Price की, तो एक्स शोरूम कीमत पाँच लाख तैंतीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। वहीं पर ऑन रोड कीमत देखें तो छः लाख तीन हज़ार रुपये के समथिंग ऑन रोड कीमत आपको देखने को मिलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।